इंडिया में जब अपनी कार लेकर आप सड़क पर निकलते हैं और सड़क पर आपको गड़े ना मिले तो आपको गाड़ी चलाने में फिर मज़ा ही नहीं आएगा और इनी कड़ों में गारी चलाने पर आपको जटके ना लगे इसके लिए कमपनियां देती हैं सस्पेंसन जो सौक एब्ज़र्ट का काम करती हैं लेकिन कुछ समय से क्या हो रहा है कि car company जो है वो गाड़ी में normal suspension की जगए air suspension देना चालू कर दी है तो अब सवाल यह उठता है गाइस कि या कि normal suspension अच्छा होता है या फिर air suspension जादा अच्छा होता है और जटकों से बचने के लिए उसमें temper का इस्तिमाल किया जाता है air suspension का फायदा यह होता है कि अगर गाड़ी में load जादा भी हो जाता है तो वो गाड़ी को नीचे बैठने नहीं देता है लेकिन normal suspension में क्या होता है कि अगर load जादा हो जाता है गाड़ी में तो गाड़ी नीचे बैठने लगती है दबने लगती है air suspension के चलते handling और light quality दोनों ही आपको बहतर लगती है